दोस्तों, पिछली video में हमने आपको फॉन्ट ब्लॉक के सभी ऑप्शंस की जानकारी दी थी और आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि आप paragraph ब्लॉक के सभी ऑप्शन का किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। paragraph ब्लॉक के सभी ऑप्शन को हम एक एक करके कवर करने वाले हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारे पास यहाँ पर कोई भी ऑप्शन यहाँ पर काम नहीं कर रहा है क्योंकि अभी तक हमने यहाँ पर कोई भी paragraph इंसर्ट नहीं किया है। तो हम यहाँ पर एक paragraph को इंसर्ट कर लेते हैं। paragraph को इंसर्ट करने के लिए हम आ चुके हैं एम एस वर्ड पे और यहाँ पर एक रैंडमली कमांड डाल करके हम यहाँ पर अपने कुछ पैराग्राफ्स को कॉपी करने वाले हैं। तो यहाँ से हमने रैंड कमांड चला करके यहाँ से दो paragraph को यहाँ से कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया है और उसके बाद power point में आने के बाद हम यहाँ से न्यू स्लाइड पे जाने के बाद यहाँ पर ब्लैंक स्लाइड पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर बिल्कुल ब्लैंक स्लाइड ओपन हो चुकी है और यहाँ पर हम कंट्रोल we की मदद से इस paragraph को यहाँ पर पेस्ट कर लेंगे। इतना करने के बाद हम इसके साइज को थोड़ा सा यहाँ से एक्सटेंड कर लेते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं paragraph के सभी ऑप्शन यहाँ पर अनहाइड हो चुके हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर बुलेट्स का है। तो बुलेट्स का इस्तेमाल किया जाता है किसी भी paragraph को पॉइंट टू पॉइंट डिफाइन करने के लिए। जैसे मान लीजिए हम सबसे पहले पूरे paragraph को कंट्रोल ए की मदद से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद जैसे हम यहाँ पर बुलेट्स पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफी सारे बुलेट्स के फॉर्मेट आपको दिखाई दे रहे हैं। आपको जो भी बुलेट्स यहाँ पर पसंद आता है उस बुलेट को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर इस वाले बुलेट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है, स्टार वाले बुलेट्स को। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको numbering के भी बुलेट्स आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं, जिसमें आप चाहें तो नंबर वाइज भी बुलेट्स को यहाँ पर सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं नंबर में ब्रैकेट्स वाला नंबर भी है और विदाउट ब्रैकेट वाला नंबर भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो डॉट के साथ है। इसी के अलावा आप चाहें तो इसे रोमन वैल्यू में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, अल्फाबेटिकल के हिसाब से भी। तो दोस्तों मान लीजिए हमने यहाँ पर कैपिटल ए बी सी डी को सिलेक्ट कर लिया है। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है इंक्रीज लिस्ट लेवल का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो paragraph होगा वो राइट साइड में यहाँ से एक्सटेंड होता चला जाएगा। और इसी तरीके से अगर आप लेफ्ट वाले को इस्तेमाल करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो paragraph है वो लेफ्ट साइड में यहाँ पर खिसकता चला जाएगा। अगर आप इन पैराग्राफ्स के बीच में स्पेस देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं paragraph स्पेस का आपको एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है। इसको सिलेक्ट करके आप यहाँ पर जितना भी स्पेस देना चाहें उतना स्पेस आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों जो नॉर्मल स्पेस हमारा यूज किया जाता है 1.15 का होता है, तो हम यहाँ पर उसी स्पेस को यहाँ पर सेलेक्ट करने वाले हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने paragraph को हॉरिजॉन्टल या फिर वर्टिकल में यहाँ पर रोटेट कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं आप अपने paragraph को जिस भी फॉर्मेट में यहाँ पर रोटेट करना चाहें अपने हिसाब से उसे यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है टॉप और मिडल और बॉटम का। तो इसके बारे में हम आगे जानेंगे। सबसे पहले हम इन ऑप्शंस को क्लियर कर लेते हैं।
दोस्तों, यहाँ से सबसे पहले हम बुलेट्स को हटाने वाले हैं, तो बुलेट्स को हटाने के लिए हमें पूरे paragraph को एक बार सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर बुलेट्स पे क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पर बुलेट्स पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे बुलेट्स यहाँ पर रिमूव हो चुके हैं। इसी तरीके से हम यहाँ से एक paragraph में से कुछ paragraph को कट कर लेते हैं और उसके बाद मान लीजिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, हम इस वाली लाइन को सेंटर में अगर लेना चाहते हैं तो इस तरीके से आप इस अलाइन सेंटर का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो मैटर था वो यहाँ से सेंटर में पहुंच चुका है। इसी तरीके से अगर आप इसे राइट साइड में ले जाना चाहते हैं तो राइट वाले बटन का इस्तेमाल करके आप अपने इस हेडिंग को राइट साइड में ले जा सकते हैं। इसके अलावा वापस से अगर आपको लेफ्ट में लाना है तो लेफ्ट वाले अलाइनमेंट को आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है जस्टिफाई का। दोस्तों, जस्टिफाई का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारा जो सीक्वेंस है यहाँ पर बिल्कुल इक्वल है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो paragraph है वो आगे पीछे है। अगर दोनों ही तरफ आप चाहते हैं कि आपका जो सीक्वेंस है वो बराबर हो जाए तो उसके लिए सबसे पहले आपको कंट्रोल ए की मदद से पूरे paragraph को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर जस्टिफाई ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जस्टिफाई ऑप्शन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो paragraph का अलाइनमेंट था वो लेफ्ट और राइट दोनों ही साइड से यहाँ पर इक्वल हो चुका है। अगर आप बीच में किसी भी वर्ड को ऐड भी करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो खुद ब खुद उसको एडजस्ट कर लेगा। लेफ्ट और राइट में जो भी आपका सीक्वेंस है वो सेम इसी तरीके से मेंटेन रहेगा। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कॉलम्स के भी ऑप्शन दिखाई देते हैं। इस पर क्लिक करके अगर आप चाहें तो आप अपने paragraph को यहाँ पर दो कॉलम या फिर तीन कॉलम में यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ से जस्टिफाई को यहाँ से हटा लेते हैं। तो दोस्तों, जस्टिफाई को हटाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है कॉलम्स का। तो आप यहाँ पर चाहें तो इसे टू या थ्री कॉलम में आप अपने पूरे paragraph को यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं इस तरीके से। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर स्मार्ट आर्ट का भी ऑप्शन दिखाई देता है, जिसकी मदद से आप अपने इस paragraph को स्मार्ट आर्ट की किसी भी शेप में यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। जैसे इस तरीके से अगर आप उसे डिफाइन करना चाहें तो इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। अगर आप इस तरीके से उसे डिफाइन करना चाहें तो इस तरीके से भी आप इसे डिफाइन कर सकते हैं। जैसे ही आप स्मार्ट आर्ट का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्मार्ट आर्ट के काफी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखाई दे जाते हैं, जिसकी मदद से आप अपनी शेप्स को बहुत ही अट्रैक्टिव लुक यहाँ पर दे सकते हैं, यानी उसे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको कलर्स का भी ऑप्शन दिखाई देता है, जिसकी मदद से आप इसके कलर्स को भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। यहाँ से अगर आप चाहें तो यहाँ से आप अपने शेप के लेआउट्स को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से जो भी लेआउट आपको पसंद है उस लेआउट को आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से अगर आप किसी भी paragraph या किसी भी मॉड्यूल को ऊपर या नीचे सेट करना चाहें, मूव अप या फिर मूव डाउन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रमोट करना चाहें या फिर डिमोट करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। राइट टू लेफ्ट या लेफ्ट टू राइट करना चाहें वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। शेप्स को ऐड करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा टेक्स्ट पैनल अगर आपको नहीं चाहिए, इसे टेक्स्ट पैनल कहा जाता है, तो आप यहाँ पर क्लिक करके टेक्स्ट पैनल को यहाँ से हटा सकते हैं। बुलेट्स को ऐड करना चाहें तो बुलेट्स को भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप प्रमोट करना चाहें तो यहाँ से प्रमोट कर सकते हैं, यानी शेप्स को यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। डिमोट चाहे तो डिमोट कर सकते हैं।
इसके अलावा आप इसे चाहें तो ग्राफिक शेप में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है कन्वर्ट टू टेक्स्ट और कन्वर्ट टू शेप का। तो दोस्तों यहाँ पर हम वापस से अपने होम टैब पर चले जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने स्मार्ट आर्ट की मदद से यहाँ पर इसको एक अट्रैक्टिव लुक यहाँ पर दे दिया है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं अलाइन टेक्स्ट की। तो सबसे पहले हम इस पूरे मैटर को एक बार यहाँ से क्लियर कर लेते हैं। कंट्रोल ए करके इसे यहाँ से डिलीट कर देते हैं। लेआउट में जाते हैं, इंसर्ट स्लाइड में जाते हैं और यहाँ से मान लीजिए हमने टू कंटेंट वाला यहाँ पर स्लाइड इंसर्ट कर लिया है और यहाँ पर किसी Bullets को हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। दोस्तों Bullets टाइप करने के बाद आप इसे यहाँ पर सिलेक्ट करके अगर आप चाहें तो यहाँ से क्लिक करके आप इसे टॉप में, बॉटम में या फिर सेंटर में यहाँ पर इस तरीके से एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप power point के अंदर paragraph ब्लॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये video पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।